Hello friend, welcome to Easy Nursing Academy. तो चलिए दोस्तों, आज हमारा टॉपिक है Enema नर्सिंग फंडामेंटल का जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है उसके बारे में हम बात करेंगे। तो सबसे पहले तो वीडियो स्टार्ट कर रहे हैं हम। वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दे, वीडियो को लाइक कर दे और जो वीडियो है उसको शेयर कर दे अपने दोस्तों को, ताकि उनकी भी कुछ हेल्प हो जाए। तो दोस्तों हम बात करेंगे, आज हमारा टॉपिक है Enema. Enema होता क्या है, कितने प्रकार का होता है, कौन कौन सी मेडिकेशन इसमें यूज़ ली जाती है, किस रूट से हम देते हैं, किस पोजीशन में देते हैं, वो सारी चीज़ें हम इस टॉपिक में हम बात करते हैं। तो देखते हैं Enema Enema होता क्या है। सबसे पहले हम डेफिनेशन की बात करेंगे Enema की, कि Enema होता क्या है। तो Enema का मतलब है the introduction या इंजेक्शन ऑफ एनी फ्लूइड और solution into the large intestine through rectum for the various purpose of cleaning, medication and nourishment. कहने का मतलब है कि हमें इन तीन पर्पज़ों के आधार पर, क्लीनिंग के आधार पर, मेडिकेशन और न्यूरिशमेंट, इन तीनों पर्पज़ के लिए लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर क्या करना है, फ्लूइड या कोई भी मेडिकेशन या कोई भी सॉल्यूशन हमको क्या करना है, इंट्रोड्यूस करना है, डालना है। किसके थ्रू? रेक्टम के थ्रू। रेक्टम के थ्रू लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर कोई भी मेडिकेशन, कोई भी फ्लूइड या कोई भी सॉल्यूशन जब हम डालते हैं तो उसको बोलते हैं Enema. Enema के बारे में एक बात बता दूं कि Enema का जो दूसरा नाम है वो है clyster, C L Y S T E R. इसको क्या बोलते हैं? क्लिस्टर भी बोलते हैं। बहुत से एग्जाम में पूछा गया है enema is also known as clyster. तो इसका आंसर क्या है? क्लिस्टर है। तो अब हम इसका टाइप देखेंगे, इसका क्लासिफिकेशन कि Enema कितने प्रकार का होता है, तो वो किस आधार पर देखेंगे। तो उसके हम तीन वेज है, क्लीनिंग है, मेडिकेशन है और तीसरा क्या है, न्यूरिशमेंट। इन तीनों के आधार पर हम क्या करते हैं, Enema का डिवीजन करते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि Enema का कितने प्रकार होता है। Enema का क्लासिफिकेशन जब हम देखेंगे तो दो प्रकार का होता है। सबसे पहले क्या होता है, एवैक्यूएंट Enema होता है और दूसरा क्या होता है, रिटेन Enema. एवैक्यूएंट Enema होता है उसको क्या बोल सकते हैं हम, कोष्टक में लिख रखा है क्लीनिंग Enema उसको बोलते हैं। Evacuant enema is also known as cleaning enema. उसको क्या बोल सकते हैं हम, क्लीनिंग Enema भी बोल सकते हैं। इस क्लीनिंग Enema क्या है, it is used in the rectum to increase water content. इसको कब यूज करते हैं कि रेक्टम के अंदर वाटर कंटेंट को इंक्रीज करने के लिए, इन the stool, जो रेक्टम के अंदर स्टूल है उसमें वाटर के कंटेंट को बढ़ाने के लिए या फिर उसको लूज करने के लिए, स्टूल जो होता है हार्ड स्टूल होता है उसको लूज करने के लिए उसके अंदर क्या करते हैं, वाटर ऐड करते हैं। So that the waste material of the body can be easily remove from the body, ताकि जो हमारी बॉडी के अंदर जो बेस्ट मटेरियल है वो आसानी से क्या करे, बॉडी से बाहर रिमूव हो जाए। It is water waste enema. इसको क्या बोलते हैं हम, water waste enema. Cleaning enema को हम क्या बोलते हैं, वाटर वेस्ट Enema.
सेकंड है हमारा रिटेंड Enema. रिटेंड Enema क्या होता है? It lubricate the bowel and work by retaining in the body for at least fifteen minute और मोर। कहने का मतलब ये क्या करता है कि जो बाउल होती है उसको क्या करता है, लुब्रिकेट करता है। और वर्क कैसे करता है, ये मिनिमम से मिनिमम पंद्रह मिनट रुक के, पंद्रह मिनट रिटेन करके उस उस पंद्रह मिनट में जब रिटेन करेगा उस टाइम पे क्या करेगा, ये वर्क करेगा। कहने का मतलब मिनिमम से मिनिमम इसका टाइम पंद्रह मिनट रहेगा रिटेंशन का, इसलिए इसको क्या बोलते हैं हम, रिटेन Enema बोलते हैं। अब बात करते हैं इवैक्यूएंट Enema और रिटेंड Enema, उसके भी सब डिवीजन है, तो कैसे डिवाइड करेंगे। इवैक्यूएंट Enema को हम डिवाइड करते हैं तीन पार्ट में, सिंपल, कोल्ड और मेडिकेटेड। कोल्ड Enema को हम आइस Enema भी बोल सकते हैं, कोल्ड Enema को हम आइस Enema भी बोल सकते हैं। अब सिंपल Enema, कोल्ड Enema और मेडिकेटेड Enema, इसको हम कैसे याद करेंगे? इसको हम याद करेंगे एम एस सी, एम से मेडिकेटेड, एस से सिंपल और सी से cold enema, M S C करके याद कर लेंगे। अब बात करते हैं कि मेडिकेटेड Enema है, उसके भी कुछ पार्ट है, उसके भी डिवीजन है, तो वो कि, किस आधार पे है, वो मेडिकेशन के आधार पे है कि कौन सी मेडिकेशन हम यूज़ ले रहे हैं, उस आधार पे मेडिकेटेड Enema को भी पांच भागों में डिवाइड किया गया है। तो पांच कौन से पार्ट है? सबसे पहला purgative enema, सेकंड है एंटी हेलमिंथिक Enema, थर्ड जो है कार्मिनेटिव है, फोर्थ क्या है Astrigent enema और फिफ्थ क्या है ऑयल Enema. ये पांच इसके सब डिवीजन है मेडिकेटेड Enema के। इन सभी के बारे में अपन एक्सप्लेन करेंगे सब आगे जो वीडियो अभी जो आएगा अपना, तो उसमें सभी के बारे में एक्सप्लेनेशन है कि कैसे यूज़ करते हैं, कब यूज़ करते हैं, कि, कितना यूज़ करते हैं, ये सारी चीज़ें जो है हम देखेंगे। तो दूसरा है हमारा रिटेंड Enema. रिटेंड Enema है, इसके भी पांच पार्ट है। इसके पांच कौन कौन से? सबसे पहला stimulant enema, दूसरा है एनेस्थेटिक Enema, थर्ड जो है न्यूट्रिशन Enema, फोर्थ जो है इमोलिएंट Enema और फिफ्थ जो है सेडेटिव Enema है। तो इसको हम कैसे याद करेंगे? इसको याद करने के लिए हमारे पास एक है अभी जो S A N S E, sense, sense जो होता है वो क्या होता है, रिटेंड Enema के अंदर होता है। एस से stimulant enema, ए से एनेस्थेटिक Enema, एन से न्यूट्रिशनल Enema, ई से इमोलिएंट Enema और एस से सेडेटिव Enema. तो S A N S E जो फोर्थ वाला है उसको फिफ्थ पे रख दो और जो फिफ्थ वाला है उसको फोर्थ नंबर पे जब रखेंगे तो क्या बनेगा, सेंस बनेगा। ये एक ट्रिक है नॉर्मली अपन याद करने के लिए, अपन को पता होनी चाहिए क्योंकि भूल जाते हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं। इवैक्यूएंट में रिटेंड Enema डाल रहे हैं, रिटेंड Enema में क्या होता है, इवैक्यूएंट Enema डाल देते हैं। तो इसलिए हमें पता होना चाहिए कि रिटेंड Enema में क्या होता है, सेंस। पांच होते हैं सेंस, एस से स्टिमुलेंट, ए से एनेस्थेटिक, एन से न्यूट्रिएंट, एस से सेडेटिव और ई से इमोलिएंट Enema. तो अब हम इनके बारे में एक एक करके पढ़ते हैं क्या है।
सबसे पहले है एवैक्यूएंट Enema या क्लीनिंग Enema के बारे में बात करते हैं। तो उसका सबसे पहला टॉपिक है हमारा सिंपल Enema. सिंपल Enema जो होता है उसका पर्पज़ क्या होता है? To treat constipation. Enema का पर्पज़, जो क्लीनिंग Enema है, सिंपल या क्लीनिंग या एवैक्यूएंट, इसका पर्पज़ ओनली क्या है? क्लीनिंग का है, क्योंकि रिटेंशन ये करता नहीं है तो ओनली क्लीनिंग का काम करेगा। और जब कॉन्स्टिपेशन को ट्रीट कर रहा है, कॉन्स्टिपेशन को ट्रीट कर रहा है तो क्या करेगा? स्टिमुलेट करेगा डेफिकेशन को। जब अपन को डेफिकेशन आएगा, मतलब जब ज़्यादा पेरिस्टालसिस मूवमेंट आएंगे, डेफिकेशन आएगा, तो क्या होगा? कॉन्स्टिपेशन ऑटोमेटिक रिलीज हो जाएगा। इसमें क्या यूज करते हैं? सॉल्यूशन, सोप जेली सॉल्यूशन करते हैं, fifty M L plus one litre water use करते हैं। और नॉर्मल सेलाइन Enema के अंदर और one teaspoon to five hundred M L water हम यूज कर सकते हैं। सॉल्यूशन तो वैसे कोई एग्जाम में अभी तक पूछा नहीं गया और पूछा भी मेरे हिसाब से तो नहीं पूछा जाएगा, क्योंकि मेरा एक्सपीरियंस है, दस एग्जाम दिए अभी तक, सभी में ऑल क्लियर है, मतलब तो मेरा एक्सपीरियंस तो यही है कि सॉल्यूशन तो कभी पूछे भी नहीं जाएंगे, और अगर पूछे भी जाते तो अपन को नॉर्मली पता होना चाहिए। इसीलिए इस वीडियो में ये सब चीज़ें डाली हुई है ताकि अपना कोई भी टॉपिक में से कोई भी चीज़ नहीं छूटे। नेक्स्ट है हमारा टेम्परेचर। कितने टेम्परेचर पे हम जो सिंपल इवैक्यूएंट Enema है उसको हम देंगे। तो टेम्परेचर जो एडल्ट के लिए है वो है one zero five to one ten degree Fahrenheit. जो टेम्परेचर है एडल्ट के लिए सिंपल इवैक्यूएंट Enema के लिए वो कितना है? वन जीरो फाइव से वन टेन डिग्री फ़ारेनहाइट। और चिल्ड्रन के लिए क्या होता है? थोड़ा कम होता है, क्योंकि उनकी जो थर्मोरेगुलेटरी जो मैकेनिज्म है वो थोड़ी कमज़ोर होती है जो एडल्ट नॉर्मल मैच्योर आदमी होता है उससे, तो इसलिए उसका टेम्परेचर कितना होगा? Hundred degree Fahrenheit. अब दूसरा हम बात करते हैं ऑयल Enema. ऑयल Enema का पर्पज़ क्या है? To soften the hard faecal material. जो हार्ड फीकल मटेरियल है उसको सॉफ्ट करने के लिए हम क्या करते हैं? यूज करते हैं। और क्या कर कब यूज़ करते हैं? सीवियर कॉन्स्टिपेशन जब होता है उस टाइम पे भी हम यूज़ करते हैं। सॉल्यूशन क्या है इसके अंदर? ऑलिव ऑयल है, कास्टर ऑयल है, कास्टर ऑयल है प्लस ऑलिव ऑयल है। अमाउंट कितना है? अमाउंट है one fifteen to one seventy five M L. कितना अमाउंट यूज़ करते हैं ऑयल Enema का? One fifteen to one seventy five M L हम यूज़ करते हैं। टेम्परेचर कितना होना चाहिए ऑयल Enema का? ऑयल Enema का जो टेम्परेचर होना चाहिए वो होना चाहिए hundred degree Fahrenheit, hundred degree Fahrenheit. अब हमारा नेक्स्ट आता है purgative enema. ये purgative enema है, ऑयल Enema, ये क्या है? मेडिकेटेड Enema के टाइप है। तो अपन क्या कर रहे हैं अभी? मेडिकेटेड Enema के टाइप पढ़ रहे हैं। सिंपल Enema अपन ने पढ़ ही लिया है, मेडिकेटेड Enema के टाइप अपन पढ़ रहे हैं और कोल्ड Enema जो है इसके बाद आएगा। तो सबसे पहले पढ़ लिया ऑयल Enema, सेकंड में है purgative enema. Purgative enema जो होता है वो क्या करता है? परगेशन का मतलब है पेरिस्टालसिस मूवमेंट को इंक्रीज करना। तो purgative enema का पर्पस क्या है कि ये क्या करता है कि जो पेरिस्टालसिस मूवमेंट है अपने इंटेस्टाइन के वो उनको बढ़ा देता है। मतलब कि जो पेरिस्टालसिस मूवमेंट बढ़ेंगे तो क्या होगा, जो अपना कॉन्स्टिपेशन है वो क्या हो जाएगा, रिलीज हो जाएगा और डेफिकेशन जो है इंक्रीज हो जाएगा, ताकि अपन आसानी से जो अपना बेस्ट मटेरियल फिकल मटेरियल है उसको एक्सक्रिएट कर सकें। तो purgative enema के अंदर हम क्या यूज़ लेंगे? purgative enema के अंदर जो सॉल्यूशन यूज़ लेते हैं वो क्या होता है, सबसे पहले हम प्योर ग्लिसरीन पंद्रह से तीस M L, fifteen to thirty M L pure glycerin use लेते हैं। सेकंड में क्या है, सेकंड में ग्लिसरीन प्लस वाटर का रेशो कितना, वन रेशो टू हम यूज़ लेते हैं ग्लिसरीन प्लस वाटर का। थर्ड जो है वो है M G S O four magnesium sulphate जो है वो यूज़ लेते हैं विद वाटर के साथ, sixty to one twenty M L water के साथ क्या करते हैं हम मैग्नीशियम सल्फेट यूज़ लेते हैं। और फोर्थ जो है हमारा वो क्या है, glycerin and castor oil, glycerin and castor oil जो है हम यूज़ लेते हैं वन रेशो वन। तो ये सारी जो चीज़ें हैं, सॉल्यूशन जो है वो purgative enema के अंदर हम यूज़ में लेते हैं। तो क्या होता है purgative enema के अंदर हम इसको कैसे याद रखेंगे, इसकी भी एक हमें ट्रिक पता होनी चाहिए। purgative enema को अगर डिवाइड करें तो प्योर प्लस गेटिव आ रहा है। प्योर का मतलब सबसे पहला हमारा ऑप्शन क्या है, प्योर ग्लिसरीन। प्योर ग्लिसरीन जब हमें याद आ जाएगा, परगेटिव से क्या याद आएगा, प्योर ग्लिसरीन याद आएगा। प्योर ग्लिसरीन जब याद आएगा तो हमारे बाकी के तीनों सॉल्यूशन क्या है, ग्लिसरीन के सॉल्यूशन है। सबसे पहले हमें क्या याद करना है, purgative enema. परगेटिव के अंदर प्योर आ रहा है, प्योर का मतलब प्योर ग्लिसरीन हमें यूज करनी है। और जैसे ग्लिसरीन हमें याद आता है तो हमें क्या करना है, उसका ऑप्शन में ग्लिसरीन देखना है। ग्लिसरीन के तीनों सॉल्यूशन बाकी के कौन से हैं, ग्लिसरीन के glycerin plus water one ratio two है, glycerin and castor oil one ratio one है, और मैग्नीशियम सल्फेट जो है वो भी हम इसके अंदर यूज लेते हैं। तो हमें कैसे याद रखना है पता चल जाएगा। नेक्स्ट हमारा anti helminthic enema. Anti helminthic enema ये क्या करता है, इसका पर्पज क्या है, to kill and destroy intestinal parasite. जो इंटेस्टाइन के अंदर जो पैरासाइट होते हैं, हेलमिंथीज जो होते हैं, उनको क्या करता है, डिस्ट्रॉय करता है। तो सॉल्यूशन के अंदर हम क्या यूज में लेंगे, सॉल्यूशन हम यूज लेंगे infusion of quassia. Infusion of quassia ये क्या है, एक मेडिसिन है जो मिलती है। इन्फ्यूजन ऑफ क्वासिया कितना लेते हैं, fifty fifteen M L fifteen gram in six hundred M L water के अंदर। इन्फ्यूजन ऑफ क्वासिया यूज में लेते हैं फिफ्टी फिफ्टीन ग्राम कितने के अंदर, six hundred M L of water के अंदर हम यूज लेते हैं। किस लिए, डिस्ट्रॉय इंटेस्टाइनल पैरासाइट। जो इंटेस्टाइनल पैरासाइट है उनको डिस्ट्रॉय करने के लिए हम यूज लेते हैं। और कौन सा सॉल्यूशन यूज ले सकते हैं, और दूसरा है हम क्या करते हैं, हाइपरटोनिक जो सेलाइन सॉल्यूशन है वो भी हम यूज में ले सकते हैं। एंटी हेलमिंथिक जो Enema है उसके अंदर हेलमिंथी जो होते हैं उनको डिस्ट्रॉय करने के लिए हाइपरटोनिक जो सेलाइन सॉल्यूशन है वो भी हम यूज ले सकते हैं। कितना लेते हैं, sixty M L N S in six hundred M L water के अंदर। Sixty M L N S कितने में लेना है, six hundred M L water के अंदर हम क्या करते हैं उसको यूज लेते हैं। नेक्स्ट है हमारा carminative enema. कार्मिनेटिव को हम क्या बोल सकते हैं, एंटी स्पाज्मोटिक Enema. क्या मतलब है इसका, स्पाज्मोटिक मतलब स्पाज्म और एंटी का मतलब कम करना। स्पाज्म जो है उनको कम करना, जो हमारी पेट दर्द जिसे बोलते हैं, मसल्स में ऐंठन हो जाती है, पेट दर्द होने लगता है, किसकी वजह से? गैस की वजह से। तो कब यूज़ लेते हैं हम इसको? टू रिलीव गैसियस डिस्टेंशन, जब गैस की वजह से पेट में फूल जाता है, जिसको हम आफरा बोलते हैं, नॉर्मल लैंग्वेज के अंदर आफरा जैसे बोलते हैं ना, वो है। तो उसको गैसियस डिस्टेंशन को क्या करते हैं हम रिलीव करने के लिए carminative enema यूज लेते हैं। और किस लिए लेते हैं? टू पास एज फ्लैटस, जो फ्लैटस है उसको पास करने के लिए भी हम यूज लेते हैं। सॉल्यूशन कौन कौन से यूज में लेने हैं carminative enema के अंदर, हमें कौन कौन से सॉल्यूशन यूज में लेने हैं? सबसे पहला है turpentine. Turpentine eight to sixteen M L plus six hundred to one twenty M L soap solution use लेना है। Turpentine aspidata eight to eighteen M L plus six hundred to one twelve hundred M L जो है सोप सॉल्यूशन लेना है, या मिल्क ले लेना है। Ninety to two thirty M L plus molasses ले लेना है, टू नाइन्टी से दो सौ तीस। इंटेस्टाइन के अंदर इन्फ्लामेशन हो जाता है, उसको प्रिवेंट करने के लिए, और जो ब्लीडिंग हो रही होती है उसको प्रिवेंट करने के लिए क्या करते हैं हम Astrigent enema यूज़ में लेते हैं। सॉल्यूशन कौन कौन से यूज़ में लेते हैं? सॉल्यूशन है tannic acid two gram plus six hundred M L water, silver nitrate two percent with water और alum thirty gram plus six hundred M L of water जो है हम यूज में लेते हैं Astrigent enema के अंदर। अब हमारा जो क्लीनिंग Enema या एवैक्यूएंट Enema, उसका जो लास्ट जो पॉइंट है वो है कोल्ड Enema. कोल्ड Enema या आइस Enema भी इसको हम बोल सकते हैं। पर्पज़ क्या है इसका? Purpose to treat hyperpyrexia and heat stroke. Hyperpyrexia और हीट स्ट्रोक, इन दोनों को ट्रीट करने के लिए क्या करते हैं हम कोल्ड Enema यूज़ लेते हैं, जिसमें वाटर यूज़ में लेते हैं। वाटर कितना लेते हैं? जिसका टेम्परेचर अस्सी टू नब्बे डिग्री फ़ारेनहाइट होना चाहिए। तो ये जो है हम यूज़ में लेते हैं। तो इसके बाद हम पढ़ेंगे रिटेन Enema. ये हमारा बाकी है, रिटेन Enema बाकी है, पोजीशन कौन सी देनी है वो बाकी है, कितना सॉल्यूशन लेना है, कितनी हाइट पे रखना है, कैसे देना है, वो सभी चीज़ें अभी बाकी है। वो सारी चीज़ें क्या है हम नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। बहुत जल्दी नेक्स्ट वीडियो जो है इसकी अपलोड हो जाएगी, बाकी का जो पार्ट है वो भी अभी अपलोड हो जाएगा। तो दोस्तों ठीक है, चलते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।